Hello everyone, welcome back, Wi-Fi study with Nandiri discuss करेंगे 6th October के current affair, morning का thought देखेंगे, फिर अपनी class को start करेंगे, और last में revision की class है, जैसा कि आप सबको अच्छे से पता है, कि जो कुछ भी हम previous पढ़ते हैं, उसका आप फटा-फट revision करते हैं, तो चलिए start करते हैं, thought देखते हैं, और उसके बाद अपनी class को start करेंगे, thought of the day ये है कि अगर आप गलतियां करते हैं, इसका मतलब ये है कि आप सीख रहे हैं, आप काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप काम ही नहीं करेंगे, तो गलतियां कहां से होंगे, तो इसलिए काम करते जाएए, गलतियां होती जाएं, तो उसको सुधारते जाएए, और जीवन में हमेशा आगे बढ़ते रहिए, गलतियों के उपर फोकस करिए, उनको दुबारा न करने की कोशिश करिए, और उनसे ही सीखते रहिए, क्योंकि जब हम सीखने की प्रक्रिया में होते हैं तो हमारा जो दिमाग है वो बिल्कुल सकारात्मक दिशा में आगे है और जो गलतियां है वो धीरे धीरे अपने आप समाप्त होने लगती हैं और हमारे अंदर जो सुधार की संभावना है वो बहुत जादा बढ़ जाती है और जब सुधार की संभावना आ जाती है तो अपने आप हम सही दिशा में आगे बढ़ते हुए सफलता उप्राप् सबसे पहले जो बात करेंगे Asian Games के बारे में बात करेंगे 23 सितंबर को स्टार्ट हो गया है आठ हक्टूबर तक चलने वाला है इस Asian Games में एक रिकॉर्ड बनाया गया है भारत की द्वारा उसके बारे में आपर चर्चा करी जा रही है स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं यह है नीरत चोपड़ा जिनके बारे में हम बहुत अच्छे से जानते हैं जैवलियन थ्रो के खिलाडी है इन्होंने रिकॉर्ड बनाया और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है भाला फेक में भारत के लिए साथ में स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं वो है किशोर कुमार जेना किशोर कुमार जेना ने सिल्वर मेडल राप्त किया है इस बाक जैसा कि हम सब को पता है कि जो एशियन गेम से हैं वो चाइना के होंग जाओं में चल रहे हैं ठीक है तो जब ये चल रहे हैं हौंग जाओ में तो इसके बारे में बात करते हैं मैं बता दूँ कि जो हमारे नीरत चोपड़ा जी है जिनको गोल्ड मेडल मिला है जैवलियन थ्रो में इन्होंने 88.88 मीटर का जो जैवलियन थ्रो है वो फेका था जिसकी वज़े से गोल्ड म मिला है नीरत चोपड़ा का जो सबसे अच्छा रिकॉर्ड है इनका खुद का व्यक्तिकत रिकॉर्ड वो है 89.94 मीटर का है ना तो आप देख सकते हैं नीरत चोपड़ा जी की एक लबधी है 89.94 मीटर जिसको तोड़ना एक बहुत ही बड़ी बात हो सकती है किसी भी जवेल अंतरों खिलाड़ी की ए आए नेक्स्ट बात करते हैं जैसा कि चाइना के होंग जाओ में ये जो एशियन गेम्स है वो चल रहे हैं इसमें एक और रिकॉर्ड बनाएगे है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे 4 इंटू 400 मीटर की जो रिले रेस थी इसमें जो भार पहले देख लेते हैं स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं इसमें हैं मुहमद अनस याहिया, अमुज जैकब, मुहमद अजमल, बारिया थोडी और राजेश रमेज थीक हैं तो इनकी जो डी नहीं 4 इंटू 400 मीटर की जो रेस थी उसमें गोल्ड मेडल जीता है भारत में 61 साल बाद ये मेडल जीता है यानि कि गोल्ड मेडल इसके पहले भारत में 1962 में एशियन गेम्स में इस तरीकी का कोई मेडल जीता था और भारत की जो महिला टीम जिन्होंने 4 इंटू 400 मीटर की रेस में पार्ट्स रेपेट किया उन्होंने सिल्वर मेडल जीता है ओके क्लियर आए नेक्स बात कर लेते हैं आरवी आई के बारे में आरवी आई का नया एक्जेक्यूटिव डैरेक्टर किसे निउक्त किया गया है आरवी आई के द्वारा ये पूछा जा रहा है तो इनका नाम है मुनिश कपूर क्या नाम है मुनिश कपूर जिनको आरवी के वरिष्ट सलाकार के रूप में किसे निव्ट किया गया है तो यह स्क्रिन पर जो आपको दिख रहे हैं यह है आदित्य पूरी तो आदित्य पूरी जो SDFC साथ में ही मैनेजिंग डारेक्टर भी थे तो भूत पूर्व से चुड़े हुए थे यह तो अभी इनको डेलाइट के वरिष्ट सलाकार के रूप में निप्त किया गया है अच्छा जो हमारे डेलाइट है उसका पूरा नाम देख लेते हैं तो डेलाइट तोचे इसका यह पूरा नाम है तो इसमें वरिष्ट सलाकार के रूप में निप्त किया गया है HDFC के बहुत पूर्व सीओ और मैनेजिंग डारेक्टर को जिनका नाम है आधिक भारत की किस योजना ने 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स को कवर करने का लक्षय हासल किया है सबसे पहले तो यह कोशन आता है कि यह स्ट्रीट वेंडर्स कौन होते हैं स्ट्रीट वेंडर्स वो बैक्ति होते हैं जो स्ट्रीट के किनारे कोई नों कोई रहरी कोई नों कोई ठेला या कोई नों कोई काम कर रहे होते हैं उनको स्ट्रीट वेंडर्स कहते हैं ठीक है तो 50 लाख से स्वा निधी योजना जिस बात को याद देखिए अभी जो यह 50 लाग स्ट्रीट वेंडर से इनको 65.75 लाग का जो रिंड है वो वित्रत किया जा चुका है ओनलाइन यहीं कि डिजिटली प्लेटफॉर्म है उसके माध्यम से इनको यह रिंड दिया जा रहा है इस योजना के तहत 50,000 रुपए का बिना गैरंटी का रिंड दिया जाएगा रहनी और पट्री वालों को डिजिटली प्लेटफॉर्म पर EKYC का परियोग करते हुए और आभी तक यह देखा गया है कि जब से यह योजना स्टार्ट हुई है तो 8600 करुन रुपए से अधिका जो रिंड है वो हुआ है और डिजिटली लेंदेन के लिए यह जो 50,000 रुपए दिये जाएंगे उसके ऊपर भी क्या दिया जाएगा 7% का जो ब्याज है वो भी दिया जाएगा और यह ब्याज कितना आ रहा है तो यह ब्याज आ रहा है 1200 रुपए इस बाग को ध्यान रख लेंगे तो और उसके बाद डिजिटली लेंदेन के बारे में बात करें तो इस पर 7% का ब्याज भी दिया जाएगा 1200 रुपए जो होता है और यह इंड-to-end IT प्लेटफार्म का उप्योग करके यह पैसे दिये जाएंगे जिसे कि जो स्ट्रीट वेंडर्स है वो जादा से जादा क्या क कर सके उनकी कमाई हो सके आए नेक्स्ट बात कर लेते हैं पे पदार्त के बारे में स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं यह कोका कोला की कंपनी एक वेवरेस की कंपनी है जैसा कि हम सबको पता है तो यह जो अपने छोटे पैक लेकर आती है दस रुपे वाला जो पैकेट ह होता है ना इसका तो उसमें 100% पुनर नवी करनिय P.E.T. बोतलों को बेश किया जाएगा कोका कोला के द्वारा आप जानते हैं कि यह जो बॉटल्स होती है यह प्लास्टिक की बॉटल्स होती है लेकिन प्लास्टिक की बॉटल्स हमारे पर्यावरन के लिए सही नहीं है तो P.E.T. P.E.T. का मतलब है polythene terephthalate तो यानि कि यह ऐसी बॉटल्स है जो हमारे पर्यावरन के अनुकूल बनाई जाएगी और कोका कोला ने यह कहा है कि इसकी जितनी भी packaging होती है दो हजार पच्चिस तक यह पूरी तरीके से जो पुनर नवी करनी सामगरी का इस्तेमाल करत हुए ही यह अपनी packaging करेंगे दो हजार पच्चिस तक का motive इन होने लिया है तो याद रख लेना P.E.T. वाली जो बॉटल्स है जो पुनर नवी करनी के लिए आई है छोटी बॉटल्स है वो किसके लिए लेकर आएगा कोका कोला तो कोका कोला की company है बेवरेस कंपनी है जिसक चस बात करेंगे सिक्केम में बाढ़ आया हुई है जैसा कि न्यूज में आप देख रहे हैं तीन अक्टूबर की बात है तो सिक्केम में अचानक से बाढ़ आई और भारी तबाही हो गई किस वज़ 때 है कारण तो कारण ये है कि ग्रफ लेशियर जिंग वर्वाइ हगा यह तो पूरी तरीके से जील जमी हुई थी, ग्लेशियर के फॉर्म में थी, तेखो ये जो घटना है, ये 4 अक्टोबर की घटना है, जो हमारा समुद्र तल है, उससे 5200 मीटर की उचाई परिस्तित है हिमालय का ग्लेशियर है ये, अच्छा इस ग्लेशियर की पिखलने से क्या की बाढ़ आ गई, और इसकी वज़े से ये सारा पानी कहां चला गया, तित्सा नदी बेसिन में चला गया, और तित्सा नदी बेसिन पर एक बांध था, जो सारे पानी को रोप कर रखता था, इस बांध का नाम था, चूंग थांग बांध, तो चूंग थांग बांध का व यहां पर जो इस्थित थी जो सिक्किम और आसपास के एरिया में विद्दूत के लिए मतलब कि सिक्किम और जो आसपास के एरिया है वहां पर बिजली प्रुवाइट करवाती थी वो बुई तरीके से प्रभावित हो गया थी तो याद रख लेंगे तिस्ता नदी बेसिन धीरे धीरे पिघलने की वज़े से ये घटना हुई है आईए नेक्स्ट बात कर लेते हैं New Literature Festival 2023 का आयोजन किस इस्थान पर किया गया है तो देखो जो New Literature Festival है इसका आयोजन किया गया है बैंगलोरू में देखो ये जो New Literature Festival है ये 7 और 8 अक्टूबर को चलेगा बैंगलोरू में इस्पेशली जो बच्चे होते हैं जो साहित्य में रुची रखते हैं उनकी कहानिया उनके उनको रिडिंग कराना उनकी साहित्य को प्रस्तुत करने का काम किया जाएगा इस बार की जो थीम है What is Childhood Without Stories इस थीम के साथ में जो ये इवेंट है उसको सेलिबरेट किया जाएगा और इसके अलमा 2018 से New Book Award भी की शुरुआत कर दी गई थी 76 स्पीकर्स भाग लेंगे और 600 से अधिक टीमें भाग लेंगी इस इवेंट में आए नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसक्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं इनका नाम है अमबाई तो Tata Literature Life Lifetime Achievement Award किसको प्रदान किया गया है तो अमबाई जी को प्रदान किया गया है जो कहां से बिलॉंग करती है तमिल नाडों से बिलॉंग करती हैं तमिल भाषा की लेखिका है तमिल में लेखिक है इस्पेशली जो ये पारंपरिक रूडिवादी जो विचारधाराएं है उसके उपर इनका लेख है और ये जो अपनी आवाज है मुखर करती हैं जो परमपरावादी विचारधारा हैं उनके उपर नारीवादी लेख़क हैं यानि कि इनके बक्तव्य में आप नारीओं के प्रति जो समवेधना है वो देख सकते हैं जो लिंग के आधार पर आसा मांता है हमारे देश में उसके उपर इन्होंने मुखर होकर बोला है 2021 में इनकी एक रशना आई थी जिसका नाम था A Red Naked Green Bird A Red Naked Green Bird जिसकी वज़ा से लगू कथाओं की रशना थी जिसकी वज़ा से इनको साहित्य अकादमे पुरसकार भी मिला हुआ है और नेक्स्ट बात कर लेते हैं सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि यह जो 4th नंबर का EMRS राश्टी सांस्कृतिक और साहितिक उत्सो और कला उत्सो है यह especially हमारा जो जनजातिय वर्ग है उसके लिए समर्पित है जो जनजातिय युवा हैं उन्होंने इसमें पार्टसिपेट किया आकर यहां पर क्या कर सकें सिक्षा ले सकें और हमारी समाज की मुख्य धारा में शामिल हो सकें तो यह कहां पर इसकी शुरुवात करी गई है तो उत्राखंड के देहरा दोन में इसकी शुरुवात करी गई है और हमारे जो उत्राखन के मुख्य मंत्री हैं वो कौन है तो पुषकर सिंग धामी जी है पुषकर सिंग धामी और जो जन्जाती मंत्राले के मंत्री है जिनका नाम है अर्जुन मुंड़ा तो इन दोनों की उपस्तिती में इस महत्सों का आयोजन किया गया था तीन अक्टूबर को, ओके, क्लियर तीन से लेकर छे अक्टूबर तक ये चला है, यानि कि आज के दिन ये चलेगा और आज के दिन ये समाप्त हो जाएगा, 20 से अधिक कारिकरम पेश किये गये हैं, 22 RS कह रहे हैं, उसका फुल फॉर्म क्या है, तो एकलव्य मॉडल, रेसिडेंसियल स्कूल, आवासिय विद्याल है, यानि कि यहाँ पर बच्चों को लाकर रखा जाएगा, इसकी शुरुवात 1997 से 1998 के बीच में कर दी गई थी, इसके पीछे का मोटिल जैसा कि मैंने आपको ब आवासि विद्याल है, ओके, आएगे नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे देश में जो अनुसुची जन जातिया हैं, जिसको हम शेडिूल ट्राइप्स कहते हैं, उनके उत्थान के लिए कई सारे ऐसे समिधान के तहत प्रावधान भी हम देखते हैं, और कई सारे ऐसे कारिकरम भी चलाये जाते हैं, इनिशियेटिव लिए जाते हैं, गौर्रमेंट के द्वारा, तो अगर हम कानूली प्रावधान के बारे में बात करें, तो अस्प्रिश्यता के खिलाफ नागरिक अधिकार संरक्षण आदिनियम 1955, और इसके बारे में जानते हैं, इसके लामा आदिन प्रदान मंत्री वन धनी योजना, जो इस्पेस्टि ट्राइब्स जहां पर रहते हैं, जंगलों से रिलेटेड ये योजना है, राष्टी अनुसुची जनजाती आयोग है, विशेश रूप से कमजोर जनजाती समूहों का विकास करना, जनजाती सहकारी विप्रण विकास परिसन, तो इसे कई सारे इनिशियेटिव्स, प्रोग्रैम्स, पॉलिसिस, गवर्मेंट बनाती रहे हैं, रिवीजन करेंगे जो हमने कल पढ़ा था, उसका फटाफट 5 अप्टूबर को हमने World Teachers Day मनाया है, ठीके, और इसकी जो थीम थी वो क्या थी, तो सिक्षक की कमे को द फिक तब तीन लोगों को सहिंक तुरूप से दिया जा सकता है, और सहिंक तुरूप से 11 स्विडिस जो क्रोनर है वो दिया गया है, और ये जो 11 मिलियन स्विडिस क्रोनर है, वो इन तीनों साइंटिस्ट या जो इन तीनों प्रोफेसर्स के बीच में बाठ दिया जाएगा, तो chemistry के लिए तीन लोगों को select किया गया है जिसमें से मोंगी जी, बारवेंडी, लुईस इब्रस और एलेक्सी जी शामिल हैं HCI खेलों में महिलाओं की जो भाला फेकस पर्दा है भारत के लिए पहला gold medal किसने जीता है तो देको बहुत important है क्योंकि पहली बार भारत ने ACI Games में जो javelin throw है इसमें gold medal जीता है और इनका नाम है अनूरानी, कल की news में काफी सुर्खियों में थी अनूरानी 2023 का इरानी कप किसने जीता है तो शेश भारत ने इरानी कप जीता है सौराश्ट्र को हरा कर सौराश्ट्र को 175 रनों से हराया है ICC ने विशो कप 2023 के लिए किसे वैश्विक राजदूत के रूप में नुक्त किया है इसक्रीन पर आप सचिन तेंदूलकर जी को देख रहे हैं तो सचिन तेंदूलकर जी के द्वारा ही जो हमारा वर्ल्ड कप बंडे वर्ल्ड कप का जो ट्रॉफी है वो लेकर आया किया नरेंदर मोधी स्टेडियम में और इसके बासे टूर्णामेंट स्टार्ट कर दिया गया है जब मो कश्मीर के किस प्रसिद क्राफ्ट को GI टैक प्रदान किया जाएगा तो कल हमने पढ़ा था पश्मीना क्राफ्ट के बारे में जिसको GI टैक प्रदान किया गया है बांगलादेश की सेनाओं की द्वारा किये जा रहा है संयुक्त अभ्यास का नाम यहां पर पूछा जा रहा है तो देखो बांगलादेश और भारत की जो सेनाओं है इन दोनों देशों की लगभग 200 से लेकर 300 के बीच में सेनाओं है वो पार्टिपेट कर रही है और इस अभ्यास का नाम है पूर्व संप्रती जो मिघाले में हो रही है इस बात को ध्यान के लिए दोहजार तेइस वेशियाई खेलों के लिए भारती एथलीट ने महिलाओं की 5000 मीटर दौड में गोल्ड मेडल जीता है कल की न्यूज में पारूल चौधरी भी काफी ज़्यादा सुल्खियों में थी क्योंकि उन्हें गोल्ड मेडल जीता है भारत के लिए 5000 मीटर की दौड में बायो सेना ने अपने बेड़े में किस मेसाइल को जल्द से जल्द शामिल करने के गोशना कर दी है तो देखो जो यह मेसाइल है जिसको आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं इसका जो वज़न है 154 किलोग्राम की है 12.5 मीटर की जो है इसकी लंबाई है और 160 की रेंज में 160 की जो रेंज है उसमें ये चल सकती है इसका नाम है अस्त्र बी वी आर क्या नाम है अस्त्र बी वी आर इस सेशन में इतना ही आई होप की आपने सारे कोशन्स अच्छे से समझ ले होंगे इसके अलावा जो रिवीजन है वो भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा revision देने का जो motive है वो यही है कि कल जो पढ़ा उसको आज याद कर लो जिससे कि वो हमेशा याद रहे तो मेरे साथ बने रहे है चैनल पर like करते रहे है शेयर करते रहे है और subscribe भी कर लिजिए अगर आप नए है तो bell icon ज़रूर प्रेस कर लिजिए जिसे कि notification day to day आपको मिलता रहे time to time बाकि telegram के link पर English और Hindi both languages में जो भी content है वो उपस्तित है तो पढ़ सकते हैं देख सकते हैं notes भी बना सकते हैं ओके टेक केर बाई बाई